So hello friends, आज हम बात करेंगे टॉप फाइव used cars जो आपको चार से पाँच लाख के बजट में मिल जाएंगी, यानी कि सेकंड हैंड गाड़ियां जो आपको चार से पाँच लाख के बजट में मिल जाएंगी, जो आपको काफ़ी अच्छी रिलायबिलिटी देंगी, जो कि काफ़ी अच्छी मानी जाती हैं used car market में। इसका इंजन आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। जो भी मैंने आपके लिए गाड़ियाँ चूज़ करी हैं उसमें आपको कभी निराशा नहीं होगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पहली गाड़ी के बारे में, जो कि है मारुति सुजुकी की बलेनो। इसका आपको 2015 का मॉडल मिल जाएगा, जो कि पेट्रोल के साथ आपको मिलेगा। इसमें काफ़ी अच्छी आपको स्पेस मिल जाती है। इसमें आपको सेफ्टी तो ज़्यादा अच्छी नहीं मिलती है, पर इसमें रिलायबिलिटी बहुत अच्छी मिलती है आपको। इसका इंजन पेट्रोल इंजन मिलेगा, जो कि आपको काफ़ी अच्छी पावर दे देता है। इसमें बहुत ही अच्छी स्पेस होती है, आपको अच्छे खासे फीचर्स भी मिल जाएंगे। इसमें आपको माइलेज सबसे ज़्यादा मिलेगी, क्योंकि इसका माइलेज काफ़ी अच्छा है। इसमें लोगों ने 23 के एम पी एल की भी माइलेज निकाली है। तो आपको इसमें इसमें आपको स्पेस के साथ इसमें आपको कंफर्ट भी काफ़ी अच्छा मिलता है। इसमें माइलेज काफ़ी अच्छी मिलेगी, तो ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी कार हम इसे कह सकते हैं। तो आप इसकी तरफ भी जरूर जा सकते हैं। आप इसकी जो है 2015 का मॉडल इसे ले सकते हैं। अब बात करते हैं हमारे नंबर टू में आने वाली गाड़ी के बारे में, जो कि है होंडा की जेस। इसका भी आपको 2015 का मॉडल मिल जाएगा पाँच लाख के अंदर में। इस गाड़ी को ज़्यादा लोग पसंद नहीं करते हैं, इसे इंडियन मार्केट में ज़्यादा लोगों ने खरीदा नहीं। पर अगर आप चाहते हैं यूज्ड कार में आपको एक अच्छी कार मिल जाए जिसका इंजन काफ़ी रिलायबल हो, तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं। इसमें आपको पेट्रोल इंजन मिलेगा, इसमें कंफर्ट काफ़ी अच्छा है। हालांकि ये आपको थोड़ी अंडर पावर लग सकती है, क्योंकि इसमें पावर की थोड़ी कमी मिलेगी आपको, पर आपकी फैमिली के लिए इसमें काफ़ी अच्छा कंफर्ट रहेगा और आप इसका 2015 का मॉडल ले सकते हैं। थोड़ा नेगोशिएट करने में आपको ये चार लाख पचास हज़ार में मिल जाएगी। अब बात करते हैं हमारे नंबर टू में आने वाली गाड़ी के बारे में, जो कि है हुंडई एलाइट आई ट्वेंटी। इसका आपको 2015 का मॉडल मिल जाएगा पाँच लाख के अंदर में। आई ट्वेंटी को इंडियंस काफी पसंद करते हैं क्योंकि ये काफी अच्छी हैचबैक कार है। इस गाड़ी का क्रेज आज भी काफी बना हुआ है। इसको यंगस्टर काफी पसंद करते हैं क्योंकि इसमें आपको काफी अच्छा डिजाइन मिल जाता है। मुझे पर्सनली अभी का जो नया मॉडल है उससे काफी अच्छा मुझे पुराना वाला डिजाइन लगता था। आपकी इसमें क्या राय है हमें कमेंट में जरूर बताना। इसमें आपको पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन दोनों मिल जाएगा। इसमें आपको काफी अच्छा स्पोर्टी लुक मिलता है, काफी अच्छा कंफर्ट मिलता है और फीचर लोडेड कार ये रहेगी। ये आपको पाँच लाख के अंडर में मिल जाएगी, तो आप जरूर कंसीडर कर सकते हैं हुंडई एलाइट आई ट्वेंटी दो हज़ार पंद्रह का मॉडल। अब बात करते हैं नंबर थ्री में आने वाली कार के बारे में, जो कि है फोर्ड की इको स्पोर्ट। इसका भी आपको जो ओल्ड मॉडल है, यानी कि पंद्रह से सोलह के बीच में जो मॉडल है, वो आपको चार से पाँच लाख के बीच में मिल जाएगा। फोर्ड कंपनी बाहर चली गई है इंडिया से छोड़कर, पर आपको इसके सारे जो पार्ट्स है वो आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएंगे, तो आपको कभी इसकी सर्विस में टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस गाड़ी में काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको बेसिक सारे मिल जाते हैं। ये काफ़ी बेस्ट सेलिंग कार रही थी फोर्ड की, जिस लोगों ने काफ़ी पसंद किया। अगर इसमें कंपनी ने थोड़े से फीचर एडिशनल और दिए होते और इसके लुक के बारे में थोड़ा सा उन्होंने चेंजेस को सोचा होता, यानी कि इसका फेसलिफ्ट लाया होता, तो ये कार काफ़ी चलती। पर कंपनी की ये गलती रही कि उन्होंने इस पर ध्यान नहीं दिया और आज उन्हें इंडिया छोड़कर जाना पड़ा। आप काफ़ी अच्छी कार चाहते हैं तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं। ये आपको चार से पाँच लाख के बीच में मिल जाएगी। इसमें आपको पेट्रोल इंजन मिल जाएगा, जो कि आपको काफ़ी अच्छी रिलायबिलिटी देता है। इसमें आपको काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा और माइलेज भी अच्छी खासी मिल जाएगी। अब बात करते हैं हमारी लास्ट नंबर में आने वाली कार के बारे में, जो कि है मोस्ट रिलायबल, काफ़ी अच्छी कार जिसे इंडियन में काफ़ी पसंद किया जाता है, जो कि है होंडा की सिटी। होंडा सिटी काफ़ी अच्छी कार रही है अपनी सेगमेंट में, क्योंकि जो सेडान में जब नाम आता है कि कौन सी कार ली जाए तो सबसे पहले होंडा सिटी का ध्यान आता है, क्योंकि यूज्ड कार में भी होंडा सिटी को काफ़ी पसंद किया जाता है, क्योंकि इसका जो इंजन है वो काफ़ी लाख किलोमीटर तक भी काफ़ी अच्छा रहता है, कोई दिक्कत नहीं देता है। तो इसका आपको 2014 का वेरिएंट मिल जाएगा, आपको 4.5 लाख से लेकर 5 लाख के बीच में मिल जाएगा। इसमें आपको काफ़ी अच्छी स्पेस मिल जाती है, बूट स्पेस काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इसमें आपको पेट्रोल और डीजल दोनों का ऑप्शन मिल जाएगा। ये काफ़ी बेस्ट सेलिंग कार रही है अपनी कंपनी की, होंडा की काफ़ी बेस्ट सेलिंग कार रही है, यानी कि होंडा की जान रही है, क्योंकि इसे लोग काफ़ी पसंद करते हैं, तो इसी की डिमांड हमेशा बनी रहती है। तो आप जा सकते हैं होंडा सिटी के साथ। इसमें आपको काफ़ी अच्छा इंजन मिलेगा जो कि आपको कभी दिक्कत नहीं देगा। इसकी सर्विस कॉस्ट भी बहुत कम आती है और इसके पार्ट्स भी इजिली आपको अवेलेबल हो जाते हैं। तो ये थी दोस्तों हमारी टॉप फाइव लिस्ट, जिसमें आपको यूज्ड कार के बारे में हमने डिटेल्स दी थी। आपको कौन सी कार सबसे ज़्यादा पसंद आई हमें कमेंट में जरूर बताइए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।